इस देश में लकडी से बनी है 24 मंजला इमारत दूर दूर से देखने आते हैं लोग किसी घर को बनाने में सीमेंट, पत्थर, प्रेट और नजाने क्या-क्या इस्तिमाल किया जाता है लेकिन एक इमारत को बनाने में उसके पिल्डों को छोड़ कर पूरी तरह से सिर्फ लकडी का इस्तिमाल किया गया है 24 मंजला इस इमारत की उचाई 99.9 मेटर है लकडी का इस्तिमाल करते हुए इतनी उची इमारत का निर्मान करना अपने आप में एक अनोखा काम है पूरी तरह से इकोप फ्रेंडली इस लकडी की इमारत में 150 से अधिक कमरे बनाए गए हैं बिल्डिंग की मजबूती के लिए देवदार की लकडियों का इस्तिमाल किया गया है इस इमारत की दिवार से लेकर छट तको भी लकडी से ही तैयार किया गया है चीन के गुष्जोई प्रांत के इंगाशान शहर में बनी यह इमारत फिलहाल तो खाली पड़ी है लेकिन परियटकों के देखने के लिए इसे खोल दिया गया है इस इमारत को देखने के लिए दूर दूर से परियटक आते हैं उनके लिए यह इमारत किसी अजूबे से कम नहीं है लकडी से बनी इस इमारत का निर्मान आर्कीटेक्ट सुई हैंग ने किया है सुई हैंग के अनुसार इस इमारत को बनाने में दो साल का समय लगा गया है सु हैंग ने बताया कि इस इमारत की जिजाइन तीन साल पहले ही बना ली गई थी लेकिन इसकी रुप्रेखा तयार करने में ही करीब एक साल से अधिका समय लग गया